हेलो, नमस्ते। आज हम PROPORTIONAL CONTROL ACTION में आगे बढ़कर कुछ पढ़ने वाले हैं, वो है प्रोपोर्शनल बैंड। PROPORTIONAL CONTROL ACTION के बारे में जब हमने बात की थी तो आपको ये बताया गया था कि ये ऐसा एक्शन है जिसमें एरर सिग्नल के प्रोपोर्शन में, एरर सिग्नल के समानुपात में कंट्रोलर का आउटपुट प्रोड्यूस होता है, वो हम कहते हैं PROPORTIONAL CONTROL ACTION। अब इसमें एक और चीज़ है, वो है प्रोपोर्शनल बैंड। तो देखिए प्रोपोर्शनल बैंड की क्या डेफिनेशन है वो हम अभी आपको बतलाते हैं। Proportional band is defined as the percentage of change in the controlled variable which causes the final control element to go through 100% operating range. Means percentage proportional band is percentage change in control variable divided by percentage change in final control element position into 100. ये एक थ्योरेटिकल डेफिनेशन हो गई। मतलब कि अगर कंट्रोल्ड वेरिएबल में जो प्रतिशत चेंज आया उसको, उस चेंज को पैदा करने के लिए फाइनल कंट्रोल एलिमेंट में जो प्रतिशत चेंज लाया गया है उस अनुपात को हम प्रोपोर्शनल बैंड कहते हैं। ठीक है, अब इसमें देखिए ये एक टैंक है जिसमें एक फ्लोट वाल्व लगा हुआ है। इस टैंक में एक फ्लोट लगा हुआ है, ये एक फ्लोट वाल्व है। एक ही वाल्व के अलग-अलग पोजीशन पर हम बता रहे हैं इसको। से अभी ये ए पोजीशन पर वाल्व को लगाया गया, ये यहाँ पर पिवट हो गया, इधर ये कंट्रोल वाल्व से जुड़ा हुआ है और ये फ्लोट है। से इस टैंक से पानी को आउट करने के लिए, लिक्विड को, फ्लूइड को आउट करने के लिए ड्रेन बना हुआ है। यहाँ से फ्लूइड इन हो रहा है, ये फ्लूइड को पंप किया जा रहा है इस वाल्व के थ्रू। अब देखिए किसी वजह से मान लीजिए ये पानी का जो लेवल 100% है ये 50% पे आ गया है, यहाँ से ड्रेन कर दिया। अभी ये वाली पोजीशन पर स्थिति है, फ्लोट 50% पोजीशन पर है और वाल्व भी 50% ओपन है। इधर जो हम स्थिति देख रहे हैं ये वाल्व की ओपनिंग की है। ये वाल्व 100% ओपन है, फुली ओपन, फुली क्लोज्ड और हाफ ओपन या हाफ क्लोज्ड, मतलब 50% पोजीशन। यहाँ पर ये पिवट हो गया, पानी का लेवल जब इस जगह पर है, फ्लोट जब इस जगह पर है, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वाल्व आधा खुला हुआ है। से फॉर सम रीज़न हमने और ड्रेन किया और ये टैंक बिल्कुल खाली हो गया, बिल्कुल एम्प्टी, जीरो परसेंट लेवल पर पानी आ गया। यहाँ पर ये फ्लोट आ गया, मतलब टैंक का लेवल जीरो परसेंट हो गया। अब हम देखिए कि वाल्व की पोजीशन क्या हो गई है। वाल्व फुली ओपन है। ये जो वाल्व है, ये जो वाल्व है ये पूरी तरह ओपन स्थिति में आ गया, यहाँ पहुँच गया है, इस फ्लोट से जुड़ा हुआ है। जैसे जैसे लेवल बढ़ता जाएगा वाल्व का ओपनिंग कम होता जाएगा। यही PROPORTIONAL CONTROL है। और जब टैंक को पूरा भरना होगा उस स्थिति में देखिए, जब हंड्रेड परसेंट टैंक फुल हो गया तो वाल्व किस स्थिति में आ गया, फुली क्लोज्ड। तो टैंक का लेवल मतलब कि what is this controlled variable, level of the tank is controlled variable. Controlled variable को जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड परसेंट चेंज, शत प्रतिशत चेंज के लिए वाल्व को क्या करना पड़ा, फुली ओपन से फुली क्लोज, हंड्रेड परसेंट चेंज। तो इस स्थिति में प्रोपोर्शनल बैंड क्या होगा, देखिए, percentage change in control variable hundred, percentage change in final control element मतलब वाल्व हंड्रेड, सो हंड्रेड ओवर हंड्रेड वन इंटू हंड्रेड परसेंट, तो ये कहलाएगा प्रोपोर्शनल बैंड हंड्रेड परसेंट। समझ में आई बात आपको? इसी को हम गेन वन भी कह सकते हैं कि गेन जो है अभी वन है PROPORTIONAL CONTROL। अब देखिए इसको वापस एक बार देखिए, मान लीजिए फ्लोट यहाँ पर नहीं लगा करके यहाँ पर लगा हुआ है, ये हमने सरका दिया, फ्लोट को यहाँ पर लगाया गया है। ये ए और बी दो पोजीशंस बनाई है हमने फ्लोट लगाने के लिए, तो अब फ्लोट बी पोजीशन पर है, ये वाला नहीं है, इतना ही है, ठीक है। अब से हमसे फिफ्टी परसेंट से चालू करते हैं, अभी वाल्व फिफ्टी परसेंट ओपन है, ठीक है। अब देखिए फॉर सम रीज़न हमने ड्रेन आउट किया पानी को और वाटर लेवल ट्वेंटी फाइव परसेंट पर आ गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट पर आ गया। देखिए आप, फ्लोट यहाँ पर आ गया, इसके करस्पॉन्डिंग जो टैंक लेवल है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, लेकिन इस ट्वेंटी फाइव परसेंट के लिए वाल्व पूरा खुल चुका है, कंट्रोल वेरिएबल में चेंज आया है ट्वेंटी फाइव परसेंट और वाल्व में जो फाइनल कंट्रोल एलिमेंट में जो परिवर्तन आ गया है, यानी कि जो इनपुट में परिवर्तन आ गया है वो आ गया है फिफ्टी परसेंट। यहाँ से यहाँ पचास प्रतिशत चेंज आ गया, पचास से सौ पे आ गया।
For 25% change in output there is a corresponding 100% change in input. और उसी तरीके से जब ये भरता जाएगा पानी, तो जब ये फ्लोट यहाँ पहुँच जाएगा, मतलब 75% of the tank will get filled. ये देखिए इसके, इस फ्लोट पोजीशन के करस्पॉन्डिंग जो टैंक लेवल है वो 75% है, तब वॉल्व फुली खोल क्लोज हो जाएगा, पूरा बंद हो जाएगा। मतलब 25% कंट्रोल वेरिएबल में चेंज लाने के लिए वाल्व का चेंज परिवर्तन वापस से 50% हो। तो यह कहलाएगा कि गेन क्या है, गेन 2 है, और करस्पॉन्डिंग प्रोपोर्शनल बैंड कितना हो गया, देखिए कैलकुलेट करते हैं। Percentage change in control variable, control variable में 50% ही चेंज आया। क्यों? क्योंकि जो पानी का लेवल है वो 25% से 75% इस रेंज में ही बदला है, 50% ही बदलाव आया है कंट्रोल वेरिएबल में, जबकि वाल्व की पोजीशन में 100% बदलाव आ गया। तो change in control variable 50, percentage change in final control element 100, देख रहे हैं। सो 50 अपॉन 100 is 1/2 into 100, मतलब 50 हो गया। तो प्रोपोर्शनल बैंड हो गया 50%। तो ये प्रोपोर्शनल बैंड होता है, इसको हम प्रोपोर्शनल बैंड कहते हैं।